ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2 अगस्त से 31 अगस्त याने किन 30 दिनों के आपकी राशी की महराशी फल के बारे में कि आपकी राशी वालो के लिए 2 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन 30 दिनों का समय कैसा रहने वाला है देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें को कि यह है वीडियो आपकी राशी वालों के लिए बहुती महत पपून वीडियो रहने वाली है जब दोस्तों वीडियो का के शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान गनेश और मातलक्षमी क सच्चे वक्त वीडियो को लाइक करें सबसे पहले और सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैय स्री गनेश जैमातलक्षमी के गरपा आपके परिवार के उपर सरवसरवदा बनी रहे तो चलिए बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए दो अगस्त से 31 अ गुजनाओं संबंदी कारों पर अधिक द्यान केंद दित रखें आपको महत्पपूर्ण उपलब्दी हासिल होगी बुजरुगों का अशिरवाद वे इसने पाकर आप और अधिक प्रगर्ती पर आगे बढ़ेंगे दोस्तों साति साथ यह समय आपके लिए लाबकारी है अपने सपने वे कलपनाएं शाकार करने का यह उत्तम समय है अपनी छमता पर विश्वास रखें बहुत सी परिसानियों का अब हल मिलेगा रिष्टेदारों से संबंदित किसी विवाद के सुलजने से रिष्टों में दोबारा मधूर्त आएगी दोस्तों साति साथ परिव कि यहां धर्मिक उत्सब में दाने का भी प्रोग्राम बनेगा कहीं फसा हुआ पैसा मिलने से आर्थिक इस्तिती और अधिक बहतर होगी साति साथ शामाजिक गति विदियों में आपका सहोग आपको पहचान और मान सम्मान प्रदान कर रहा है आपकी प्रतिभा तथा छमत प्रताएं लोगों के सामने उजागर होंगी घर के नवीनी करण संबंदी योजनाय भी बनेंगी और इनके लिए वास्तु के नियमों का प्रियोग करना और अधिक उत्तम रहेगा दोस्तों साति सात यह समय किसी भी कार्र को करने से पहले घर के अनुवभी व्यक्तियों की सला आप अवश्च चलें सोच समझ कर लिया गया निर्णे आगे चल कर आपको लाब देगा संतान की तरब से भी कोई सुब समचार मिलने से घर में उत्सव भरा माहोल रहेगा मन मुताबिक समय व्यतित करने से आप फ्रैस और तनाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उर्जा का संचार आप महसूस करेंगे दोस्तो साति सात किसी एप्रिय व्यक्ति के घर में आगमन से वातावरन कुछ नकारातमक भी हो सकता है इस तनाव का असर आपकी कारच्छमता पर भी पड़ेगा घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सला वैशयोग आप अवश्य लें दोस्तो साति सात अनावशक यात्राओं को आप इस्तगित रखें लोगों के साथ वहवार करते समय सावधान रहें गलत फैमी की वज़े से संबंदों में खटास आ सकती है बच्चे की किसी नकारात्मक गति विदी की वज़े से चिंता रह सकती है परंतु सांति पूर्ण तरीके से समस्या का समाधान भी निकलेगा दोस्तों साति सात किसी प्रकार की निवेस संबंदी गति विदियों को आप इस्तगित रखें अन्यता नुकसान जैसी इस्तिती आ सकती है विद्यारती अपनी पढ़ाय के प्रती ज़्यादा फोकस रखें साति साथ पड़ोसियों के साथ संबंद खराब ना होने दें ध्यान रखें कि जरासी गलत फैमी की वज़े से नजदी की मित्रों या भायों के साथ संबंद भी खराब हो सकते हैं तनाव को अपन अंजान व्यक्ति पर अधिक विश्वास करना आपके लिए नुकसान दे हो सकता है। फाल्तू के कारों में भी खर्चों की अधिकता रहेगी। साथ यह समय किसी भी प्रकार का महत्पपून आप निर्ने लेने से बचें। आप किसी दुविदा में भी बुरी तरह से फस सकते हैं जिसका असर परीबार पर भी पड़ सकता है। बहतर होगा कि बाहरी लोगों के साथ किसी तरह का भी आप संपर्क कम ही रखें। आपके लिए बहतर रहेगा। दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय घर के वातावरण को उचित बनाए रखने में जीवन साती का महत्पपून योगदान रहेगा। तथा किसी मित्र के मिलने से पुरानी यादें ताजा होंगी। परिवारिक वातावरण उत्तम बना रहेगा। रह सकती है। इसके बाद आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी। दोस्तो विवाहित जीवन में मदुरता बनी रहेगी। किसी भी महत्पपून निर्ने में जीवन साती की सला आपके लिए लाबदायक साबित होगी। प्रेम संबंदों में नजदी की आए साती सात परिवारिक वातावरन, सहयोगा अत्मक तता खुसन मा रहेगा। प्रेम जीवन के द्रिश्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा। इस समय का आप अवश्य ही लाब उठाएं। दोस्तो बात अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें तो य यह समय नौकरी और व्यवसाय में शकारत्मक पैरणाम आपको प्राप्त होंगे। युवा वर्ग को नौकरी से संबंदित बेजी गई फाइल का शकारत्मक रिजल्ट प्राप्त होगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों को कार्य की अधिक्ता की वज़े से घर पर भी ओफिस का कुछ काम करना पड़ सकता है। कार्य छित्र में वर्तमान गति विद्यों पर अपना ध्यान केंदित रखें क्योंकि इस समय कोई नया काम या योजना कामियाव नहीं रहेगी। मेहनत जादा और कम पैरणाम जैसी इस्तिती बनी हुई है। कार्य इस्थल पर किसी से बि तथा गैर कानूनी कारों में हात ना डालें। किसी प्रकार की इंक्वारी होनी की भी आसंका बन रही है। नौकरी में बहुस वे अधिकारी के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर तनाव हो सकता है। इसलिए आप साब धन भी रहें। कार्य छित्र में शहयोगी तथा कर्मच दोस्ताना वहवार रखें इससे वे लोग पूरी एनरजी से काम के प्रती अपना ध्यान दे पाएंगे शंगीत शहित्य और कला संबंदिक कारों में आपको सफलता मिलेगी सिर्फ आपको अनुशासित तथा आत्म नियंत्रित रहने की जरूत है कार्य इस्थल तथा विवसाइक इस्थल पर आपकी उपस्तिती अनिवार रहें क्योंकि आपकी लापरवाही से कर्मचारी भी काम पर ध्यान नहीं देंगे निवेस संबंदी किसी भी प्रकार की योजनाओं को क्रिया निवेंत करने से पहले सबी पहलूँ पर विचार विमर्स आप जरूर करें साथ साथ काम काज में बहुत अधिक वेस्त ता रहेगी आप कुछ ठोस तथा महत्पपोन निर्ने भी लेंगे और उन्हें पूरा करने में आप सफल भी रहेंगे जिससे आपको काफे खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय रक्त संबंदी कोई समस्या हो सकती है आप लापरवाही ना बरतें और अपनी जांच अवश्य कराएं खास तोर पर महिलाएं अपने स्वास्थ के प्रती अधिक जाग रुक रहें क्योंकि किसी प्रकार के इंफेक्शन की भी आसंका लग रही है गैस वे पेट दर्द संबंदी सिकायत रह सकती है खान पान पर नियंत अड़ रखें आयरुविदिक चीजों का अधिक से अधिक इस्तिमाल करें साथिसाथ एक कारण ही तनाव की इस्तिती रह सकती है जिसका असर आपकी कारे छमता पर भी पड़ेगा मेडिटेशन में कुछ समय आप व्यातीत करें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा